Hello dosto, मैं किशन शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल notebook में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके railway NTPC 2020 की एग्ज़ाम 15 दिसंबर से शुरू हो रही है और किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए पिछले साल के पेपर सॉल्व करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों, मैं आप लोग को एनटीपीसी 2016 के सभी पेपर को डेली क्लासेस के माध्यम से सॉल्व करवाऊंगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बताऊंगा, तो आप लोग पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी क्लासेस की वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन 29 मार्च 2016 के शिफ्ट वन में पूछे गए थे, ठीक है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, मंगलयान कहाँ से लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है option number B, Sriharikota, Andhra Pradesh. Sriharikota Andhra Pradesh से 5 नवंबर 2013 को मंगलयान को लॉन्च किया गया था। और दोस्तों, मंगलयान को मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहते हैं, ठीक है, मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहते हैं, यानी कि मॉम भी कहते हैं मंगलयान मिशन को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जिमी वेल्स और लैरी सेंगर किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है option number B, Wikipedia. Jimmy Wales और लैरी सेंगर विकीपीडिया के फाउंडर है और इन्होंने सन 2001 में विकीपीडिया की स्थापना की थी। और दोस्तों, जो सेकंड ऑप्शन है गूगल, ये भी आप लोग के अदर शिफ्ट में पूछा गया था कि इसके फाउंडर कौन है, तो इसके फाउंडर है लैरी पेज और सर्गी ब्रिन, ठीक है, ये दोनों इसके फाउंडर है गूगल के, और विकीपीडिया के जिमी वेल्स और लैरी सेंगर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सेशल्स द्वीप कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हिंद महासागर। सेशल द्वीप हिंद महासागर में स्थित है। और दोस्तों, ये सेशल द्वीप अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, ठीक है। और यहाँ की करेंसी है दोस्तों सेशल्स रूपी, सेशल्स रूपी यहाँ की करेंसी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हिंद महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है option number B, Lyon, France. Lyon जो है ये फ्रांस की एक सिटी है और यहीं पे इंटरपोल, इंटरपोल यानी कि इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर है लियोन में। और दोस्तों, जो फ्रांस है इसकी करेंसी है यूरो, करेंसी यानी कि मुद्रा जो है वो यूरो है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंचिकल जलप्रपात कहाँ पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है option number B, Karnataka. Karnataka में कुंचिकल जलप्रपात पाया जाता है। और दोस्तों, एक फेमस जलप्रपात है जोग, जोग जलप्रपात, ये भी आप लोग का कर्नाटक में ही पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार कहाँ पर हुआ था, कौन सी कंट्री में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चीन। चाइना में कागज का आविष्कार किया गया था और चीन की कैपिटल यानी कि राजधानी बीजिंग है, ठीक है। और यहाँ की करेंसी यानी कि मुद्रा युआन है। तो इन सब चीज़ का भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी गैस पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस के प्रभाव के लिए जिम्मेदार है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जल वाष्प और CO2। जल वाष्प यानी कि दोस्तों वाटर वेपर और CO2 के मिलने से जो ग्रीन हाउस गैस है वो बनती है, ठीक है। और इसके साथ साथ CFC यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी ग्रीन हाउस गैसेस में आती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जल वाष्प और CO2। Next question है, निम्नलिखित में से किसे ऑरम कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सोना। जो ऑरम है दोस्तों ये गोल्ड का लैटिन नाम है, ठीक है। और इसका जो एटॉमिक नंबर होता है, परमाणु संख्या होता है सोना का, ये 79 होता है। और दोस्तों जो गोल्ड का एटॉमिक नंबर है ये आप लोग का 2018 के ग्रुप डी के एग्जाम में पूछा गया था। और दोस्तों जो चांदी है सिल्वर, इसका लैटिन नाम अर्जेंटम होता है और इसे डिनोट किया जाता है एजी से, ठीक है। और इसका जो एटॉमिक नंबर है वो 47 होता है, ठीक है। एटॉमिक नंबर 47 होता है। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गोल्ड। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सुपीरियर झील। और दोस्तों जो सुपीरियर झील है ये उत्तरी अमेरिका में स्थित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी सुपीरियर झील। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो इसका राइट आंसर है option number D Bahadur Shah Zafar. Bahadur Shah Zafar अंतिम मुगल सम्राट थे। और दोस्तों जो पहले मुगल सम्राट थे वो पहले मुगल सम्राट थे वो बाबर थे। इन्होंने ही सन 1526 ईस्वी में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो इसका राइट आंसर है option number D Bahadur Shah Zafar. Next question है, दीन इलाही किसके द्वारा प्रचारित किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अकबर। ये दोस्तों जो दीन इलाही है ये मुगलों का मुगलों का एक धर्म था जिसकी स्थापना पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर ने की थी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अकबर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ब्राजील की आधिकारिक भाषा का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाली। पुर्तगाली जो लैंग्वेज है ये ब्राजील की आधिकारिक भाषा है। और यहाँ की जो कैपिटल है दोस्तों, जो यहाँ के कैपिटल यानी कि राजधानी है वो ब्राजीलिया है। और यहाँ की जो मुद्रा है यानी कि करेंसी है वो रियाल है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाली। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात में आकाश में सबसे चमकीले तारे कौन से हैं? तो इसका राइट आंसर है option number B Sirius A, ठीक है। जो सबसे रात में चमकदार तारा होता है वो सीरियस ए तारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्लेशियर में गहरी दरार को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों जो गहरी दरार होती है, कोई भी ग्लेशियर है तो उसको हम लोग क्रेवासे बोलते हैं, ठीक है, क्रेवासे बोलते हैं। और दोस्तों जो पहाड़ या पर्वत के बीच के जो दरार होते हैं उसको हम लोग दर्रा बोलते हैं, ठीक है। और इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पास बोलते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी क्रेवासे। और पहाड़ या पर्वत के बीच के जो दरार होते हैं उसको दर्रा या फिर इंग्लिश में पास बोलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? किसका उपनाम है सीमांत गांधी?
तो इसका राइट आंसर है option number C Khan Abdul Ghaffar Khan. इन्हें ही सीमांत गांधी यानी कि फ्रंटियर गांधी कहा जाता है। और दोस्तों जो लाल बहादुर शास्त्री है इन्हें लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है और महात्मा गांधी को बापू के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों जो बाल गंगाधर तिलक है इन्हें लोकमान्य के नाम से जाना जाता है बाल गंगाधर तिलक को। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option number C Khan Abdul Ghaffar Khan. Next question दोस्तों, किस देश ने फुटबॉल का वर्ल्ड कप सबसे ज़्यादा बार जीता है? तो इसका राइट आंसर है option number C Brazil. Brazil ने दोस्तों टोटल पाँच बार ये फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता है। और दोस्तों जो 2018 में लास्ट टाइम जो 2018 में फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ था ये आप लोग का फ्रांस ने जीता था, ठीक है। तो ये भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option number C Brazil. Next question है, निम्नलिखित में से थाईलैंड की मुद्रा कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बहत। बहत जो है ये थाईलैंड की मुद्रा है। और दोस्तों जो थाईलैंड है यहाँ की कैपिटल बैंकॉक है, ठीक है, बैंकॉक है। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option number C baht. Next question दोस्तों, एक कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि जो सीडी होता है वो किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है उसमें? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी लेज़र, ठीक है। लेज़र का उपयोग किया जाता है कॉम्पैक्ट डिस्क के इस्तेमाल में। और दोस्तों जो लेज़र है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Light amplification by stimulated emission of radiation, ठीक है। क्या होता है? Light amplification by stimulated emission of radiation. Next question दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका right answer option number C पाँच जून। पाँच जून को विश्व वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है। और दोस्तों जो 2020 है इसमें वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे की थीम क्या थी ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन आप लोग का एग्जाम में बनता है। तो इसका राइट आंसर है आप लोग का टाइम फॉर नेचर, ठीक है, टाइम फॉर नेचर यानी कि प्रकृति के लिए समय। तो ये दोस्तों आप लोग की थीम थी 2020 के लिए, ठीक है, टाइम फॉर नेचर। और इसका राइट आंसर क्या ऑप्शन नंबर सी पाँच जून। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यूनेस्को का हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पेरिस। और दोस्तों जो पेरिस है ये फ्रांस की कैपिटल है, ठीक है। और दोस्तों जो फ्रांस है यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इमैनुएल मैक्रॉन, ठीक है। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ जो फ्रांस है इसकी जो प्रेसिडेंट है वो इमैनुअल मैक्रॉन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हवा के परागण को यानी कि पॉलिनेशन को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी एनिमोफिली। और इसमें दोस्तों आप लोगों को कंफ्यूजन भी नहीं होगा क्योंकि जहाँ भी एनिमो वर्ड आता है उसका कॉन्टैक्ट होता है आप लोग का एयर यानी कि विंड से, ठीक है। तो दोस्तों जो हाइड्रो है इसका आप लोग का होता है वाटर से, ठीक है। और जो पॉलिनोफिली है ये दोस्तों नहीं होता है, ठीक है। और जो हर्बोफिली है ये आप लोग का जड़ी बूटी से रिलेटेड होता है, ठीक है, जड़ी बूटी से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हवा पूछ रहा है, विंड पूछ रहा है, तो ये आप लोग का एनिमो एक ही आंसर बच रहा है। तो राइट आंसर क्या है? Option number C anemophily. Next question दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? तो इसका राइट आंसर है option number B Bankim Chandra Chatterjee. इन्होंने ही राष्ट्रीय गीत लिखा था, नेशनल सॉन्ग लिखा था इंडिया का, ठीक है। और दोस्तों ये जो था ये आप लोग का आनंद मठ पुस्तक से लिया गया था, ठीक है, जो ये राष्ट्रगीत है। और दोस्तों जो रविन्द्रनाथ टैगोर है, इन्होंने राष्ट्रगान यानी कि जिसे हम इंग्लिश में नेशनल एंथम कहते हैं, उन्होंने लिखा था, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रगान लिखा था। और दोस्तों जो रविन्द्रनाथ टैगोर है, इनसे क्वेश्चन और बनता है कि इन्हें 1913 ईस्वी में शांति के लिए नोबेल अवार्ड दिया गया था, ठीक है। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या, option number B Bankim Chandra Chatterjee. Next question दोस्तों, मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित हो सकता है, तो इसका राइट आंसर है option number C liver. Liver यानी कि दोस्तों हिंदी में इसे कहते हैं यकृत, ठीक है। ये जो लीवर है दोस्तों, ये अगर डैमेज हो जाता है तो ये पुनः खुद से ही विकसित हो जाता है, खुद से जनरेट हो जाता है। तो इसका राइट आंसर है option number C liver. Next question दोस्तों, मानव शरीर में लैंगरहैंस के आइलेट कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पैनक्रियाज, अग्नाशय में ही लैंगरहैंस के आइलेट पाए जाते हैं। और दोस्तों जो लैंगरहैंस के आइलेट है, यहीं से आप लोग का जो इंसुलिन हार्मोन है वो निकलता है, ठीक है। जो इंसुलिन हार्मोन है वो आप लोग का लैंगरहैंस के आइलेट से ही निकलता है। और दोस्तों जो इंसुलिन हार्मोन है यही हमारे बॉडी में जो शुगर यानी कि शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है। जो शर्करा की मात्रा है दोस्तों, शुगर की मात्रा, वो इंसुलिन हार्मोन के द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कार्बनिक यौगिकों में हमेशा क्या मौजूद रहता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कार्बन। जो भी दोस्तों ऑर्गेनिक कंपाउंड होंगे उसमें आप लोगों का कार्बन प्रेजेंट होता ही है। और दोस्तों इसका एटॉमिक नंबर है वो सिक्स होता है। और दोस्तों जो एटॉमिक मास है वो ट्वेल्व होता है, ठीक है। और इसका सिंबल होता है, सिंबल जो है वो सी होता है, ठीक है। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कार्बन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्रांतिकारी ने खुद से मौत को गले लगा लिया था? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों option number D Chandrashekhar Azad, ठीक है। चंद्रशेखर आजाद ने जब इनको पुलिस ने चारों ओर से घेर लिया था तो इन्होंने बंदूक की गोली से ही खुद को शूट कर लिया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है option number D Chandrashekhar Azad. Next question दोस्तों, इनमें से किसका योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए टीका, ठीक है। वैक्सीनेशन के लिए एडवर्ड जेनर को जाना जाता है, ठीक है। और इन्होंने ही चेचक यानी कि स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन भी खोजी थी, ठीक है। जो चेचक का टीका है दोस्तों, स्मॉल पॉक्स का टीका है, वो भी किसके द्वारा खोजा गया था? एडवर्ड जेनर के द्वारा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए टीका यानी कि वैक्सीनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा देश बंदरगाह विहीन देश है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी कजाकिस्तान, ठीक है। जो कजाकिस्तान है दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों का कोई भी बंदरगाह नहीं है। जो कजाकिस्तान देश है ये आप लोग का चारों तरफ से भूमि से ही घिरा हुआ है, ठीक है, कोई भी समुद्र नहीं है, तो इसीलिए बंदरगाह भी नहीं। तो इसका राइट आंसर है option number B Kazakhstan. Next question दोस्तों, मधुबनी चित्रकला शैली मूलतः किस राज्य से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिहार, ठीक है। मधुबनी जो आर्ट है ये आप लोग का बिहार राज्य से संबंधित है। और दोस्तों जो मधुबनी है ये आप लोग का बिहार का ही एक जिला है, ठीक है, एक डिस्ट्रिक्ट है मधुबनी बिहार का ही। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण यानी कि नेशनलाइजेशन किस वर्ष में किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1949, यानी कि उन्नीस सौ उनचास में जो आरबीआई है उसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। और दोस्तों जो आरबीआई है ये आप लोग का 1935 में स्थापित किया गया था, ठीक है, सन 1935 में आरबीआई का स्थापना किया गया था। और दोस्तों जो इसका हेडक्वार्टर है, जो इसका हेडक्वार्टर है वो मुंबई में स्थित है, ठीक है, तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी 1949। तो दोस्तों आज के क्लास में हमने 29 मार्च के शिफ्ट वन के सभी पेपर को देखा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैंने आप लोग को इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बता दिए ताकि आप लोग को एक क्वेश्चन में ही दो से तीन क्वेश्चन पढ़ने को मिल गए। तो दोस्तों आज के क्लास में इतना ही, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं सभी क्लासेस की वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और कम से कम एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करें, ठीक। शेयर करने से क्या होगा दोस्तों, मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि आप लोग को वीडियो पसंद आ रही है तो मैं इसी तरह की आप लोग के लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेते आता रहूँगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.